हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए गाइस, तो इवनिंग का टाइम हो गया है और बस पानी आ गया है तो छत पर आ गई हूँ मोटर ऑन करके। बस यहाँ पे देखिए तो पौधों में पानी डाल रही हूँ और जो है कि फ्रेंड्स अपना व्लॉग भी मैंने स्टार्ट कर दिया है। और फ्रेंड्स आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी इस भयंकर चिलचिलाती गर्मी में ना, इतनी भयंकर जो गर्मी पड़ रही है ना, तो इसमें मैं कैसे अपना अपने पूरे परिवार का ख्याल रख रही हूँ, मेरा काम किस तरह से मैं अपना सब कुछ कर रही हूँ और किस तरह से मैं इस तरह का अपना खान पान रख रही हूँ जिससे जो है कि मेरा जो है कि बॉडी जो है कि कूल रहे और जो है कि हमारा घर भी जो है कि कूल रहे। तो ये सब का जो है कि ध्यान काफ़ी ज़्यादा मैं दे रही हूँ ताकि जो है ना कि गर्मी से हम बच सके, जितना हो सके ना हमें राहत मिल सके। तो बस यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जैसे ही पानी आया ना सबसे पहले मैं आई हूँ ऊपर और बस पौधों में पानी डाल दिया क्योंकि पौधे बहुत ही ज़्यादा ना मुरझा से जा रहे हैं। दोनों टाइम पानी डालो ना फिर भी। उसके बाद देखिए छत पर ना पानी डाल रही हूँ मैं, कहीं एक बार ना पूरा छत अच्छे से धो देती हूँ क्योंकि गाइस छत एकदम से क्या हो रहा है ना, नौ बजे के तक तो ठीक रह रहा है, मतलब सुबह का टाइम तो ठीक रह रहा है, थोड़ा घर ठंडा रह रहा है। जैसे ही दोपहर का टाइम हो रहा है ना, एक दो बज रहा है ना, इतना ज़्यादा पूरा जैसे ना घर में एकदम गर्म हो जा रहा है, पंखा भी एकदम से गरम गरम हवा दे रही है। तो शाम को क्या करूँ, पानी आता है या डेली पौधे में पानी डाल रही हूँ तो इस समय क्या करूँ, छत धो देती हूँ। छत इस तरह से धो दो ना तो क्या होता है पूरा जो है ना छत ठंडा हो जाता है तो फिर घर भी ठंडा हो जाता है, थोड़ा कम गर्मी लगती है। तो इसीलिए कोशिश कर रही हूँ कि छत जो है ना, जैसे पानी डालती हूँ ना पौधों में तो छत भी अपना धो देती हूँ, जिससे कि छत भी हमारी थोड़ी ठंडी हो जाए और हमारा जो घर है ना नीचे भी फ़ैन वगैरह ऑन करो ना तो थोड़ा राहत मिल जा रही है इससे। तो बस यहाँ देखिए छत पे पानी डाल दिया है, धो दिया है, पौधों में पानी डाल दिया। अभी मुझे कूलर में पानी लगाना है तो कूलर में भी पानी भरूंगी। और इसके साथ साथ फ्रेंड्स मैं क्या कर रही हूँ कि कपड़े भी अपना मशीन में लगा दी हूँ तो कपड़े भी मेरे धुल रहे हैं। तो ये टाइम मेरे लिए जब से गर्मी स्टार्ट हुई है भयंकर वाली ना, तब से कपड़ों का काम भी मैंने ना शाम को ही धोना स्टार्ट कर दिया। क्या होता है कि दिन में इतनी तेज़ धूप हो जा रही है ना कि अंदर भी अगर मैं बाथरूम में भी धोती हूँ ना बैठ के कपड़े ना, तो भी बहुत ही तेज़ वाली गर्मी लगती है एकदम से। तो अच्छा मेरे लिए यही टाइम मेरे लिए अच्छा रहता है क्योंकि शाम को बिल्कुल फ्री रहती हूँ मैं इस टाइम पर। अभी डिनर वगैरह बनाना नहीं है तो मैं कपड़े भी लगा दी हूँ, तो कपड़े भी देखिए मेरे धुल गए हैं। तो ये भी जो है कि मैं अपने कपड़े धो के अपना डाल दूँगी। अच्छा एक काम और भी बहुत अच्छा होता है कि गर्मी में शाम को कपड़े धुलने से ना, ये देखिए शाम को धुल के डाल दूँगी ना तो आराम से जो है कि एक दो घंटे में ये सूख जाएँगे तो मैं उतार लूँगी या रात भर भी रहेंगे बाहर ना तो कोई टेंशन नहीं है। लेकिन हाँ गर्मी में कपड़े जैसे धो के डालूँ तो इतनी तेज़ अगर दिन में धो के डालते हैं ना, बहुत तेज़ भयंकर धूप होती है ना, जिससे हमारे कपड़े भी एकदम जल जाते हैं। तो ये टाइम मुझे ना बहुत ही परफेक्ट लगता है। तो कपड़े जो है कि मैंने शिफ्ट कर लिया है शाम को धोने के लिए। तो बस यहाँ पे देखिए अपना शाम को कपड़े भी धोती हूँ, साथ में ये पानी जितना रहता है तो इससे मैं अपनी पूरी छत भी धो देती हूँ ताकि मेरा छत भी बिल्कुल ठंडा हो जाए। और इसके साथ साथ गाइस ध्यान ज़रूर से मैं रखती हूँ और आप सभी लोग भी रखिए कि गर्मियाँ जैसे स्टार्ट हो, मैं अपने ब्लॉग में हर बार गर्मी में बोलती हूँ कि पेड़ मतलब पंक्षी वगैरह का ज़्यादा ध्यान रखा करिए, अपने छत पे ना ज़रूर से थोड़ा बहुत ना पानी ज़रूर रखा करिए। तो बस यहाँ पे देखिए गाइस मेरा कपड़े भी धो गए हैं, बस कपड़े देखिए तो डाल दूँगी। अच्छा मैं सोची थी ना डिनर अब बना के फिर मैं नहाती, लेकिन क्या है कपड़े धोते धोते ये सब साफ़ सफ़ाई करते करते ना मेरे कपड़े पूरे गीले हो गए। तो मैं कि अब लगे हाथ, क्योंकि पानी भी आ रहा है तो पानी ठंडा है, वैसे तो पानी भी इतना ज़्यादा गर्म हो जा रहा है टंकी का ना कि बस पूछिए ही मत। तो पानी आ रहा था ठंडा ठंडा तो मैं कही अब मैं नहा भी लूँगी कपड़े सुखा के और उसके बाद जो है कि मैं नीचे चलूँगी। नीचे आई हूँ, देखिए थोड़ी देर रेस्ट किया, उसके बाद देखिए तो अपना डिनर बनाने लगी हूँ और डिनर में बना रही हूँ फ्रेंड्स भिंडी की भुजिया बना रही हूँ। तो जब से गर्मी आई है ना तो कोशिश यही हो रही है इस भयंकर गर्मी में ना कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो ना हरी साग सब्जियाँ मैं ज़्यादा बना रही हूँ। स्पेशली जैसे भिंडी, तोरी, करेला, घिया, ये सभी जब जो है ना कि मैं ज़्यादा बना रही हूँ। हरी सब्जियाँ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, ठंडी तासीर की होती हैं। तो गर्मी में हमें ज़रूर से ज़रूर बनाना चाहिए जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती हैं। तो इस समय मैं यही सब सब्ज़ी ज़्यादा बना रही हूँ और कोशिश इतनी कर रही हूँ कि जो है ना कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा दूर हो सकूँ वो है मसालों वगैरह से जितना कम से कम तेल और मसाले का यूज़ करूँ उतने में मुझे अच्छा है। तो ज़्यादातर मैं क्या कर रही हूँ ना भुजिया वगैरह ज़्यादा बनाती हूँ या दाल वगैरह मैं बना लेती हूँ, इस तरह से जो है कि मैं अपना बनाती हूँ। तो बस यहाँ पे देखिए भिंडी मैं बना रही हूँ, साथ में फ्रेंड थोड़ी सी कढ़ी मैंने बनाया था दोपहर में तो वो भी बचा था। तो जैसे इस समय खाना वाना खा ले रहे हैं ना तुरंत मैं फ्रिज में रख दे रही हूँ, क्योंकि बाहर खाना तो बिल्कुल रखने लायक नहीं है, गर्मी बहुत ज़्यादा है ना तो खाना ख़राब होने के भी डर रहता है। तो खाना वाना खाने के बाद तुरंत मैंने रख दिया था फ्रिज में, तो कढ़ी थोड़ी सी बची है तो मैं कही चलो भिंडी की भुजिया बना दे रही हूँ। और भुजिया भी बिल्कुल सिंपल सी बना रही हूँ, सिर्फ प्याज और मिर्ची का तड़का दी हूँ, बस इसमें नमक डालूंगी और कुछ नहीं, और बस इसको बना लूँगी। तो बस ये भिंडी की भुजिया हो जाएगी, कढ़ी है, साथ में सलाद वगैरह काट दूँगी, तो यही हमारा आज का डिनर हो जाएगा।
Stranded in the open.
सबका डिनर हो गया है, काम भी हो गया, बर्तन वगैरह सब धुल गए। उसके बाद देखिए गाइस एक काम मैंने और फिर से स्टार्ट कर दिया, गर्मी जैसे स्टार्ट हुई है ना तो ये है दही जमाने का।
तो वैसे दही लस्सी तो बाहर से आती है, लेकिन हाँ घर की दही जमाया हुआ ना और ज़्यादा अच्छी होती है। तो बस यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा एक थैली लाई हूँ, जामन नहीं था मेरे पास तो मार्केट का ही मैं पाउच वाला लाई हूँ दही, मैं कहीं जमा के देखती हूँ सही जमेगी ना तो फिर मैं जो है कि टोकन का दूध लेकर आऊँगी। टोकन वाला दूध ना गाढ़ा होता है, उसकी दही बहुत अच्छी लगती है, तो वही लेकर आऊँगी, कल से स्टार्ट करूँगी। फ़िलहाल आज मैंने एक पैकेट लाया था, तो ये देखिए मैं दही जमाने के लिए दही को मैंने गर्म कर लिया अच्छे से, उसको गुनगुना करके इसमें देखिए थोड़ा सा खट्टी दही मैं डाल के मिक्स कर दूँगी और इसको ढक के मैं यहीं पे रख दूँगी। इसको गर्म जगह पे रखना होता है, लेकिन इतनी भयंकर गर्मी है ना तो इस समय दही कहीं भी जम जाएगी, तो किचन में ही इसको ना ढक के रख दूँगी। सुबह तक अच्छे से दही मेरी जम जाएगी ना तो फिर इसको मैं क्या करूँगी, इसको उठा के मैं ना सुबह फ्रिज में रख दूँगी। तो सुबह जो है कि ठंडी ठंडी दही खाने के काम में आएगी और दही बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है, तो गर्मी में हमें जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो ना दही वगैरह खाना ही चाहिए। अभी मॉर्निंग का टाइम हो गया है गाइस, तो बस यहाँ पे देखिए फ्रेशन अप वगैरह हो गई हूँ। उसके बाद देखिए तो अपना यही जो है कि चिया सीड्स है, यही भिगोया था और सीड्स वगैरह बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं गर्मी में, ये बहुत ही ठंडे तासीर के होते हैं और इससे क्या होता है ना कि पेट भी फुल हो जाता है और, और जो है ना ठंडा रखता है पेट को। तो फिर जो है कि ये देखिए चिया सीड्स मैंने भिगोया तो बस ये पानी डाला इसमें और नॉर्मल पानी डाली हूँ मैं, बिल्कुल भी ठंडा नहीं ना गर्म पानी, मिक्स कर लूँगी। थोड़ा सा नींबू का रस डाल लिया है, बस इसको मैं अपना पीऊँगी। तो सुबह का मेरा ड्रिंक यही रह रहा है इस समय। कुछ भी इस तरह के, जैसे मैं नारियल पानी ले लेती हूँ या इस तरह का चिया सीड्स या मतलब इस तरह का ही पानी मुझे पसंद आ रहा है, तो गुनगुना ही पानी लेती हूँ, ज़्यादा गर्म नहीं लेती हूँ ना फ्रिज का पानी लेती हूँ। सुबह सुबह ये पानी पीती हूँ और कोशिश करती हूँ ना जितना ज़्यादा ज़्यादा हो ना अपना और अपने बच्चों का भी ध्यान रखूँ, उनको ना बार बार बीच बीच में ना दिन भर बोलती रहती हूँ ना कुछ इस तरह का मतलब पानी पीते रहें। और चिया सीड्स मैं थोड़ा ज़्यादा भिगो देती हूँ ना, बच्चों को स्मूदी वगैरह में भी मैं दे देती हूँ, हस्बैंड को दे देती हूँ, तो सभी लोग पी लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है और ठंडा होता है ये। तो और इसके साथ साथ गाइस ना कि कोशिश यही रहती है कि बच्चों को भी बार बार बीच बीच में बोलती रहती हूँ उनको ना पानी जितना ज़्यादा से ज़्यादा ना हो सके, वो सिर्फ सुबह ही नहीं दिन भर भी पानी ज़्यादा पिए, क्योंकि गर्मी में ना पानी की कमी होने लगती है बॉडी में ना, तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड चीज़ें ना ज़्यादा से ज़्यादा लेना ज़रूरी होता है। तो बस चलिए पहले अपना ये पानी फिनिश करती हूँ, उसके बाद चलते हैं किचन में, फिर खाना वाना बनाते हैं। और बस यहाँ पे देखिए किचन में आ गई हूँ गाइस। तो बस यहाँ पे देखिए नाश्ते में आज मैं बहुत ही हेल्दी सा बनाने जा रही हूँ, इडली बनाऊंगी, साथ में चटनी बनाऊंगी। तो हस्बैंड से पूछा क्या बनाऊँ, तो वो कह रहे थे ऐसा करो इडली बना लो, और इडली बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है ना। तो बस यहाँ पे देखिए तो अपना इडली का ये बैटर मैंने अपना बना लिया, घोल लिया, इसमें मैंने इनो डाल दिया, सूजी वाला मैं बना रही हूँ। तो बस इनो डाल दिया, इसको मिक्स करूँगी और बस रख दूँगी, चढ़ा दूँगी। तो इडली जो है कि 12-15 मिनट में हमारी इडली बन के तैयार हो जाती है। और इसके साथ में गाइस ना आ, मैं बना लूँगी चटनी बनाऊँगी नारियल की। और गाइस गर्मी इतनी भयंकर पड़ रही है ना, सबसे ज़्यादा बड़ा टास्क होता है ना हम महिलाओं के लिए किचन में रहना। तो कोशिश यही करती हूँ ना कि जितना हो सके किचन का काम ना, एक काम नहीं दो चार काम ना एक ही साथ मैं कर लूँ और फटाफट से कर लूँ, ताकि ना बार बार किचन में ना आना पड़े। तो कोशिश यही रहती है मेरी कि सुबह का जो नाश्ता होता है या लंच होता है ना, मैं एक ही साथ बना लेती हूँ। सिर्फ़ चावल रोटी जो रहता है मुझे गर्मा गर्म अगर बनाना होता है तो वही मैं बनाती हूँ दोपहर में, अगर कम ज़्यादा होता है तो यही, नहीं तो सब्ज़ी वगैरह मैं ना एक ही साथ में ही बना लेती हूँ नाश्ता और सब्ज़ी। इससे जो है कि हमारा जो है कि टाइम भी बचता है और इस भयंकर गर्मी में बार बार किचन में आना और घंटों खड़े होना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल वाला बात होती है, तो इससे मुझे ना बहुत आराम मिल जाता है।
सो गाइस इडली तो मैंने रख दिया है अपना पकने के लिए तो इडली जो है कि 12-15 मिनट में तैयार होगी, उतने में जो है कि मैं अपनी चटनी बना लूँगी। तो बस चलिए चटनी भी अपनी तैयार कर लेते हैं।
Staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, follow.
तो गाइस यहाँ पे देखिए तो हमारा हेल्दी सा नाश्ता बनके तैयार हो गया। तो मैंने ये हस्बैंड के लिए प्लेट लगा दिया है। तो इडली है, चटनी है, साथ में खीरा थोड़ा सा कट कर दिया है और ये देखिए तो दही है। तो बस चलिए हस्बैंड को दे देती हूँ, नाश्ता करेंगे, उसके बाद वो जाएँगे ऑफ़िस के लिए निकलेंगे। और यहाँ पे देखिए गाइस तो बस बच्चों के लिए मैं ना सैंडविच बना रही हूँ। तो निखिल रात में ही बोल रहा था कि मम्मी सैंडविच बना देना। तो मैं कि चलो बच्चों को ना सैंडविच बना देती हूँ दोनों के लिए। तो क्या है ना कि आज निखिल का ना एग्ज़ाम है गाइस, उसका ना एंट्रेंस एग्ज़ाम है, तो वो जो है ना उसको जाना है नोएडा, इतना दूर उसका सेंटर पड़ा और इतनी भयंकर धूप है ना, तो क्या ही बताओ। और उसको जाने में डेढ़ दो घंटे लगेगा और मतलब पूरा शाम हो जाएगी उसको आते आते। तो बोली हूँ क्या खाना है, तो कह रहा मम्मी कुछ हल्का सा और हेल्दी सा बना दो। तो मुझे लगा है कि सबसे अच्छा ना सैंडविच है जो कि बहुत ही हल्का भी रहेगा और हेल्दी भी रहेगा और जो है कि हैवी हैवी नहीं लगेगा। तो मैं कि चलो फटाफट से ना देखिए तो मैं ना तो उसके लिए और सोना दोनों लोग बैठे हैं अपना बच्चे, तो फिर मैं कही चलो दोनों के लिए मैं ना यही जो है कि सैंडविच बना देती हूँ। साथ में इडली वगैरह है, अगर उनको खाना होगा तो वो भी जो है कि ये खा लेंगे। और बस यहाँ पे देखिए सैंडविच मेरा रेडी हो गया। बस चलिए बच्चों को देते हैं, बच्चे भी नाश्ता करेंगे। और गाइस यहाँ पे देखिए तो सारा काम मेरा हो गया है। बस काम करने के बाद देखिए मेरा नहाना भी हो गया है। और नहाने के बाद फ्रेंड थोड़ा सा हो जाऊंगी रेडी, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है ना, तो थोड़ा सा ध्यान भी देना पड़ता है अपना स्किन वगैरह का भी, अपना क्या हम पहन रहे हैं उसका भी ध्यान बहुत ज़्यादा देना ज़रूरी होता है। जितना हो सकता है मैं ना कोशिश करती हूँ कि कॉटन फैब्रिक के कपड़े वगैरह पहनूँ, इस तरह के कपड़े पहनूँ ना जो कि बहुत ही ज़्यादा ना आरामदायक हो मेरे लिए। और ज़्यादा हैवी और भड़कीले कलर का अगर कपड़े पहनते हो ना तो उससे भी गर्मी लगने के चांस ना बहुत ज़्यादा रहते हैं, बहुत ज़्यादा गर्मी और स्वेटिंग होती है। तो कोशिश मेरी यही रहती है ना कि कुछ इस तरह का लाइट कपड़े पहनूँ और जो है कि हल्का मतलब कॉटन फैब्रिक में हो या इस तरह का हो ना जिससे जो है कि मुझे आराम मिले। तो इस तरह का मैं कुछ आज मैं पहनी हूँ, मैं अभी दिखाती हूँ आप लोगों को। मैंने ये ना नया फ्रॉक सूट सिलवाया है तो मैं यही डाल रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा कम्फर्टेबल लग रहा है मुझे। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए गर्मी है तो बस भयंकर धूप हो, घर में रहो या बाहर, तो सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया, क्योंकि फेस वगैरह ना घर में भी ऐसे लग रहा है ना जल रहा है, सनलाइट आती है इतना तेज़ ना, मतलब कितनों दरवाज़ा बंद रहता है ना फिर भी जो है कि सन की लाइट आती ही है। और स्पेशली अगर बाहर वगैरह निकलते हैं तब तो सनस्क्रीन वगैरह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो हमारी स्किन बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाती है। और हमें नहीं बच्चों को भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। बच्चे अगर आपके बाहर निकलते हैं दो चार घंटे के लिए कहीं धूप में ना, इतनी भयंकर गर्मी में ना, तो उनको भी सनस्क्रीन वगैरह ना लगा के ही भेजना चाहिए। तो बस यहाँ पे देखिए मैंने सनस्क्रीन लगा लिया है और सनस्क्रीन लगा कर ना थोड़ी सा चिपचिपा सा हो जाता है, तो फिर मैंने ना थोड़ा सा पाउडर भी लगा लिया, उससे जो है ना कि सही रहता है, फिर स्वेटिंग वगैरह नहीं होती, नहीं तो स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होने लगती है। तो लगा लिया और साथ में बस अपना थोड़ा बॉडी लोशन वगैरह लगा लूँगी, बस थोड़ा सा रेडी हो गई हूँ तो अच्छा लगता है ना थोड़ा इस तरह से रेडी हो जाओ, नहीं तो गर्मी इस तरह की है ना कि फिर मन ही नहीं करता है। और बस यहाँ पे देखिए तो ये मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को अपना न्यू फ्रॉक सूट। और मैं सोची थी ना फ्लोर लेंथ का बनाऊंगी, लेकिन क्या है बनवाऊंगी, लेकिन क्या हुआ ना कि मेरे पास पजामी रेड कलर की पड़ी थी और दुपट्टा भी, तो फिर मैंने थोड़ा सा छोटा ही रखा है। और देखिए
Lacking all emotion.
चलिए गाइस सारा काम धाम तो हो गया, रेडी भी हो गई हूँ, बस नाश्ता करते हैं। तो सबसे पहले जो है कि ये देखिए तो मैं अपना खरबूजा वगैरह कट करूँगी, खरबूजा ही खाऊँगी। कोशिश यही रहती है मेरी ना गर्मी में कि जितना हो सके ना इस तरह के फ्रूट्स वगैरह, दही, छाछ, लस्सी वगैरह इस तरह का ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड चीज़ें जो होती है ना ज़्यादा से ज़्यादा लूँ। और बच्चों को भी ना फ्रूट्स वगैरह देती रहती हूँ। और स्पेशली इस तरह के जो फ्रूट्स होते हैं ना जिसमें पानी की मात्रा ज़्यादा हो ना, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं खाने के लिए, ताकि हमारे बॉडी में ना पानी की कमी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो चाहे जो भी फल हो ना, मतलब तरबूजे खरबूजे ये सब ज़रूर से खाना चाहिए घर में। अगर ये नहीं मेरे पास रहता तो मैं अपना खीरा वगैरह ही ले लेती हूँ, वही मैं खा लेती हूँ। तो बस चलिए खरबूजा है मेरे पास तो खरबूजा कट कर लिया है। और बस चलिए फ्रेंड्स अभी यही खाऊंगी और इसके बाद थोड़ी देर बाद रुक के जो है कि मैं अपना फिर नाश्ता करना होगा तो नाश्ता करूँगी, मतलब वही जो इडली बनाया है मैंने ना तो इडली खाऊंगी। तो बस चलिए तो यही इस तरह से फ्रेंड्स कुछ ध्यान अपना और अपनी पूरी फैमिली का रखती हूँ। और बच्चों को भी बीच बीच में जैसे इस तरह से स्मूदी वगैरह बना के मतलब मैं घर पे देती रहती हूँ। बाहर की कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह से दूर ही रखती हूँ, जितना कोशिश करती हूँ कि घर पे जो मैं बना सकूँ हेल्दी हो चीज़ें, लस्सी छाछ इस तरह का, या जो है स्मूदी हो गया, सेक हो गया ना, इस तरह की चीज़ें देना पसंद है मुझे। तो यही सब दे रही हूँ और अपना भी इस तरह से ही ध्यान रख रही हूँ खाने पीने का।
और गाइस ये देखिए तो बस अपने घर को किस तरह से मैं कूल रखती हूँ ना, तो क्या करती हूँ जैसे मेरा सारा काम हो जाता है ना तो बस दरवाज़ा अपना बंद कर देती हूँ। और उसके बाद देखिए तो सारा कर्टन्स इस तरह से लगा के पूरा अच्छे से कवर करके और जो है कि लाइट वगैरह बंद कर देती हूँ। तो मुझे लगता है घर में अगर रोशनी नहीं आती है ना तो भी घर ना हमारा थोड़ा ठंडा रहता है। और कर्टन ना हमेशा जो है कि ना गर्मियों में ना कोशिश यही करें कि हैवी मतलब इस तरह से लगाएँ। और वैसे मेरा कर्टन तो हैवी रहता है क्योंकि मेरे घर में ना काफ़ी रोशनी रहती है तो मैं हैवी कर्टन लगाती हूँ और इसका फ़ायदा मुझे ना गर्मियों में काफ़ी अच्छा मिलता है। और उसके साथ साथ बेडशीट वगैरह का भी मैं ज़्यादा ध्यान रखती हूँ कि जो है कपड़ों के साथ साथ पहनने वाले ना बेडशीट वगैरह भी हमारी कंफर्टेबल होनी चाहिए और जो है ना कि बिल्कुल कॉटन की हो ताकि हमें ना गर्मी कम लगे उससे। सो गाइस इस तरह से ना इस भयंकर गर्मी में अपना और अपने पूरे परिवार का ना अच्छे से ख्याल रखने की पूरी कोशिश कर रही हूँ।